मैं हूं मुहम्मद अब्दुल्ला शाहिद आज हम लोग फर्स्टियर कमिस्ट्री चेप्टर नमर वान जो कि हैं बेसिक कॉंसेप्ट्स का उसमें से डिस्कस करना जा रहे हैं एवोगेड्रोस नंबर नंबर बेसिकली हम लोगेड़ा किसी उसको बहुत दे हैं कुवांट्टी को मिकदार को इसने सबसे पहले नंबरिंग देने की यानिके जो कमिस्ट्री उसको कमपरी डिटेल में स्टडी करने का अभी हम इसके एक्जेंपल जाते हैं अगर हम लोग बजार से चीनी लेने जाए तो हम लोगोंने कभी उसको जा कि यह नहीं बोला कि हमें एक हजार चीनी के डाने देते हाउनं चीनी के पार्टिकल्स देते हैं यह फिर हम लोगोंने कभी जाकर यह नहीं बोला कि हमें घंत्त के दाने आप लोग 500 देदे, हमेशा क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं, 1 kg, 2 kg, 3 kg, 100 kg में लेते हैं, इसी तरीके से हम लोग ने यह पढ़ा हुआ है, एटम बहुत छोटा ज़र है, लोग जब एटम बहुत छोटा ज़र हैं, हम लोग एटम को गिन नहीं सकते, नेकड आई के साथ द कला मो honour प्रिवृस करके आ हैं तो सबस्ट्राइंश कि हम लोग किसी भी सबस्ट्राइंश के हम लोग क्या पतैंश क्या पहल थे अंदाजांगा रहे थे कि इतने इस ने स्माच तो लेट यह कहा कि अगर मों बढ़ेगए मों सबढ़ें अगर मों करने आप क्या है तो आपने ऊश्री मॉन best पर्टिकल वह मुझूद जोके मुझूत होते हैं कहां पर मुझूद होते हैं, वन मोल आप सबसाइब, किसी भी शाय के एक मोल में जितने पार्टिकर्स मुझूद होंगे, वो हमारे पास बेटा क्या कहना है, फिर इसी आप गेटोस नमबर को हम लोग एन ए के साथ रेप्रेजेंट करते हैं, सिम्बल इसका एन ए होता है, सब स्क्रिप्ट में हम लोग ले लेकर आते हैं, हम लोग उसका वेट करे लेकर आते हैं, इसी तरीके से हम लोगों का पता ए हम लोग एन जाहें, बनानास लेने जाहें, हम लोग क्या बोलते हैं? लेकिन हम लोग क्या करते हैं सिर्फ औस कोनर्टी लेते हैं यह लिएंकि हर सबस्टायस का मैस डिपेट हैं लेकिन क्वाइंटी सेम होगी फिर और वह बान डोलाहोगा हम बनार्टी डेते हैं अलोगे स्कोर कर ले बंदा त्रिकर्ड में 100 बंदा सो बंदा के पास पैसे हो वो भी सेंच्री अगर वो सो किलो मेटर ट्रैवल करके वो भी वन सेंच्री होगा यह hundred years पास हो जाएंगे तो वह भी वन सेंच्री तो क्या है के वह के दाथ यृजी है किसी वी समस्टैंस के मैस होके अगर इतने मोल ले रहे हैं उसी भी समस्टैंस है तो इसके में 6.02 प्रेक्ट 10 का बढ़ेंगे तो पार्टिकल्स की तदार भी बढ़एगे, अगर कम करेंगे तो पार्टिकल्स की तदार भी कम हो जाएगी, यह बुनारे तोर के उपर आप वो घ्रतल सेखतागे. अब इसमें हम लोग गटा एक्जेम्पल करते हैं जैसे अगर हम लोग लें 18 ग्रैम वाटर तो यह 18 ग्रैम वाटर किसके बराबर होता है वान मॉल तो जब वान मॉल के बराबर है तो इसमें पाटिकास कितने होंगे 6.02 मॉल्टिपलाएं बाई 10 के पावर 23 इसी तरीके से 23 ग्रैम हम लोग ले रहे हैं तो यह भी किसके बराबर होता है वान मॉल तो यह किसके एकोल है 6.02 मॉल्टिपलाएं बाई पावर 23 आयनीक कंपाउंड में हम लोग ले रहे हैं 58.5 ग्रैम ऑफ एन एसल यह भी किसके प्रापट है वन मोल कित्रे हैं 6.02 मुल्टिप्लाइब टैन की फावर 23 पाइब ले रहे हैं 17 ग्रैम हम लोग ले रहे हैं यह भी वन मोल के इक्वल है इसमें पाटिकास कित्रे होगी 6.02 मुल्टिप्लाइब टैन की फावर 24 मीन्स क्या है मतलब था यह है चाहे हम लोग मालेक्योज ले ले चाहे हम लोग इसमेशे ने के एक मोल होगा तो संभी 5.02 मुल्टिप्लाइब एंब दियुकर्श भया है हैं जैसे मिसाल हम लोगे कि यहां पर कर लेते हैं वो बोले we have one mole of water हमारे पास एक mole पानी का है how many molecules of water are there molecules of water कितने है पानी के माने कितने है फिर इसके बार बोले total atoms in one mole of water एक mole water में total atoms कितने है उसके बार को बोले hydrogen atom कितने है और oxygen atoms कितने है यह भी बूचे हमें तो क्या करें सबसे पहले हम लोग देखेंगे वान मोल of water में कितने माली क्योंच पानी के हो हम लोगों को पता है one mole of water has । और है कितने माली क्योंच होंगे पिछे पड़ा है ना 6.02 multiply by 10 कि पावर 23 माली क्योंच एक मोल पानी का है तो 6.02 multiplied 10 की बाब 23 particles उसमें molecules उसमें water क्यों फिर फिर वो क्या बोलता है कि total atoms in one more water एक more water में कितने atoms होंगे total हम लोग रिखेंगे one molecule यानि कि एक molecule के टुपने देखने one molecule of water has atoms एक molecule पानी में कितने atoms है total कितने हों फ्री होगे total molecule कितने है 6.02 multiplied 10 की बाब 233 atoms of molecules of water has atoms तो क्या करेंगे 6.02 multiplied 10 की पावर 23 multiplied 3 करें तो यह बंद रहे है 18.06 multiplied 10 की पावर 23 यानिकि एक mole अगर पांगी का लेंगे तो उसमें total atoms कितने होंगे 18.06 multiplied 10 कि इस ही त्रीके से वो क्या पूर्चा है hydrogen atoms कितने है हम दो लिखेंगे 1 molecule of water has atom एक mole पानी में कितने है hydrogen atom कितने है तो है hydrogen है तो टोटल मालक्यूर कितने है 6.02 multiplied 10 के पावर 23 molecules of water has hydrogen तो क्या करेंगे 2 multiplied by 6.02 multiplied by 10 के पावर 73 एक कितने है 12.04 multiplied by 10 के पावर 23 तो ही त्रीके से oxygen के पूर्चे है हम दो लिखेंगे जा लिखेंगे 1 molecule of water has oxygen कितने है एक oxygen है तोटल मालक्यूर कितने है 6.02 multiplied by 10 के पावर 23 molecule of water has oxygen 1 multiplied by 6.02 multiplied by 10 के पावर 23 तो यह कितना आएगा सेम ही आगा एगा नम बेटा तो यह आगा अब इस एक्जेम्पल को में तबारस है आप लोगो सम्झालता हूं यह बोर्ड मार्कर से लेते हैं अभी न वह हमें यह बोर्ड है सबसे पहले उसमें उसमें कितने इस चीज़ें होती हैं 12 12 में तो वह चीज़ हम और पहले बयान कर दें उसमें पता है फिर भी बोलता है कि इस बोर्ड बारकर को तोर के बताओ कि एक मोल में यानि कि एक दर्जन बोर्ड मार्करों में कितने तुकड़े आए एक दर्जन बोर्ड मार्कर में तोटल कितने तुकड़े होंगे जो कि एक बोर्ड मार्कर बनाने के लिए इस्तिमाल हुए वन यह दूसरा बलू टू तीसरा यह वाइट वाला पोश्य है, यह हम लोग तीन लेते हैं कि पानी के माली कुल साथ पियर जा, तो हम लोग यहां पर यह लिखेंगे, एक बोर्ड मारकर है, वो बनाने में 3, तीन जो है न वो पार्ट इस्तेमाद हो, तीन पार्टिकल्स इस्तेमाद हो, फिर क्या ह हमारे पास 12 बोर्ड मारकर हैं, टोटल कितने हो गए, एक के लिए 3, 12 के लिए 12 मल्टिप्ला में 3, 36, हम भी यहां पर लिखेंगे, एक मालिक्यूल पानी के अंदर कितने एटम्स हैं, कितने एटम्स मिलकर एक पानी पर आ रहें, तीन, दो हैट्रोचलर एक, ऑक्सीजन, तो टोटल मालिक्यूस कितने थे, 6.02, मल्टिप्ला पेटरिक पाउर 23 थे, तो कितने होगे, 3 को मल्टिप्ला ही कर दिया, फिर वो हम से पूछ रहा है, इसमें जो हम लोगों का गोल्ड मारकर बन रहा है, इसमें ब्लू पोर्शन कितने हैं, ब्लू पास कितने, एक ये वालब क है, एक ये वाला है, दो, हम लोग बोलेंगे, एक मोल बारकर बनाने में, दो ये ब्लू वाले कैप्स इसमाल हुए, फिर वो पूछ रहा है कि टोटल कितने इसमाल हुए, एक दर्जन में, तो एक के लिए 2 है, तो टोटल 12 है, 12 मल्टिप्लेपे 2 कितने हुए, 24, यहां पर हमें दो लिखेंगे, 1 molecule of water has hydrogen, एक मालीकूल वाटर में, कितने है, दो, फिर वो पूछ रहा है, इस टोटल एक मोल में, इतने हाँ बारकर है, यह बनाने के लिए कितने हैट्रेपे 1 कितने है, फिर वो पूछ रहा है, हमें, कि टोटल 12 एक दर्जन बोल मारकर है, उसमें ये वाइट पॉर्शन कितने है एक वाइट बोड मारकर बनाने में एक यह वाइट पॉर्शन इस्तिमाल हो रहा है ठीक है 12 है जो 12 मल्लिप्लाई तो थीए उतना ही आवाइटा यह बेटा यह मैरे आप दोगोंगे इसके साथ कंपेर करके सेंपल देती है होप सो यह clear हो गई होगी क्योंकि इसी की बन्याद के पर हम लोग ने आगे चल लाए अगर clear नहीं होगी तो आप बूश सकते हो क्योंकि आगे हमारे बहुत ज़्यादा सरी example इसके इसके पर आए ठीक है हम लोग इसको raise करते हैं और आगे चलते हैं कि आगे हैं कि आगे हैं कि मैंने कुछ लिख्या हुए ना यह question बेटा पेपर के अंदर बहुत ज्यादा आते और अक्सर स्टूडेंस इनको कन्फ्यूज कर देते हैं इसलिए यह question मैं साथ-साथ आप रूमोंस मिटाओंगा ताकि पेपर में confusion ना हो आप आसानी से अपने मार अब नेक्स आम लोगोने फार्मूला देखने फार्मूला भी किस चीज का विटा एवोगेडों जंबर का या निके नंबर आफ पार्टिकल्स मालूम करने का फार्मूला जो होगा वह होगा नंबर आफ मॉल्स मॉल्टिप्लाइब नंबर आफ मोल्स को मॉल्टिप्लाइब करते हैं नंबर आफ मोल्स को हम लोग लिखते हैं तो यह क्या रहेगा नंबर आफ पार्टिकल्स में नंबर आटम भी हो सकते हैं नंबर आफ कोग्निट कंपाउंज भी हो सकते हैं नंबर आफ फार्मूला यूनिट और नंबर आफ याषिछ वालूम करने हो हम लोगों यही फार्मूला लेने यह फर्मूला था इसके बाद एक्जेंपन है तो वह बोलता है कि we have 23 ग्रैम of sodium 23 ग्रैम वार्पा sodium है कितना है 23 ग्रैम एंड यूरीनियम जी है न वह फिर्टी ग्रैम वो बोलता है है तो नों में नबर फैक्टिंज एक जैसे हैं वाई एक्स्प्लेंड डिस्क्राइब ब्यान करें कि इन में सेम कैसे हैं हम रुखें को पाता है 23 ग्रैम आप sodium is equal to one mole 238 ग्रैम ओफ यूरीनियम इस एकल टो one mole ओ वान मोल अगर sodium का होगा तो पातिकास कितने हों में 6.0 तो मल्टिप्लाइब एक्टानी की पावर टर्णी थे जब दोनों में मोल एक जैसे हैं तो पार्टिकस भी एक जैसे हैं तो हम लोग लिखने हैं कि यह चूंकि एक्टम्स भी हैं हैं अलिमेंट के एकटम्स हैं वी एस सेम नबर अज़ों मालीकूस लैक्ट वाइज हैं तो यह चूंक्ट है एक्टक यह चूंक्त गांब्रव लीघ्जी प्रसक्रिए लोगों को पता है one mole of magnesium, एक mole magnesium का पसंद कितना है, 24 gram, इसी तरी कैसे, एक mole, आर्बन का पसंद कितना है, इसके बाद हम लोगों को नहीं क्या करना है, हम लोगों को यह भी पता है, one mole के कितने बार्टिकल्स होते हैं, 6.02 multiply by 10 की पावर 23, atoms of magnesium, has 24 grams, 6.02 multiply by 10 की पावर 23, atoms का मैस कितना है, 24 gram, one atom का मैस कितना होगा, one atom का मैस कितना होगा, हम लोगों इसको इसको और दा हैंग, 24 divided by 6.02 multiply by 10 की पावर 23, तो जब divide करेंगे, मैं इस कांसर डिरेटली देख लेता हूँ, बुक से, कितना आ गया, यह आ गया, four multiply by 10 की पावर माइनल, 23, four multiply by 10 की पावर माइनल, 23, तो यह प्लस का है, उपर जाएगा, तो माइनल, इसी जी के जवाब पर लिखाएगे, 6.02 multiply by 10 की पावर 23, atoms of carbon का वज़न कितना है, 12, वाइनल, one atom of carbon, एक atom carbon का वज़न कितना होगा, 12, इसका अंसर कितना हैगा, two multiply by 10 की पावर, 23, इसका अंसर कितना हैगा, two multiply by 10 की पावर, माइनल, two multiply by 10 की पावर, माइनल, 23, फिर, अब हम लोग ना, इनको लिखाएगे, magnesium का बज़न, carbon का बज़न, अब ना, जिसका बज़न कम है, जैसे हम लोग, empirical formula में करके तरहे, इसका बज़न करके इसको दोनों के साथ डिवाएगर, four multiply by 10 की पावर, minus 23, और वो कितना है, two multiply by 10 की पावर, minus 23, इदर भी, two multiply by 10 की पावर, minus 23, divided by two multiply by 10 की पावर, minus 20, जिसका मैस कम होगा, उसके साथ डिवाएड करते हैंगे, simple करते हैंगे, तो यह करेंगे, तो, two आ जाएगा, carbon का करेंगे, तो, one आ जाएगा, यानि कि, navigation का बज़न, तो, carbon का बज़न, 1 आएगा, तो, one आएगा, इसी विरास हम लो करेंगे, magnesium atom has twice the mass, as compared to the mass of carbon atom, एके, इसी बज़न, next question को बज़न, 180 gram of glucose N3, 42 grams of sucrose, has same molecules, but different atoms, X was 6 gram, glucose, हम लो करेंगे, 180 gram glucose, is equal to one more, और one more, फिर, 3, 42 gram of sucrose, is equal to one more, दोनों के one more है न, पड़ा जाब one more है, फिर क्या होगा, इसके particles कितने हैं, 6.02 multiplied by 10 power, 23, इसमें कितने molecules हैं, 6.02 multiplied by 10 power, 20, दोनों में same number of molecules आदे, फिर, हम लोगा लिखेंगे, जा लिखेंगे, one glucose has atom, एक glucose में atom कितने हैं, glucose का फार्मूला क्या होता है, C6, H2O6, 6 carbon, 12 hydrogen 6, कितने होगा है, total हमारे पास कितने है, 6.02, इस 24 को, हम लोगों को पास, 6.02 multiplied by 10 power, 23, glucose, has atom, कितने atom होगा है, 24 multiplied by 6.02 multiplied by 10 power, 20, इसका अंसर आपने होगा है, इसी तरही किसे, glucose, शरी सुक्रोज, 1 सुक्रोज, has atoms, एक सुक्रोज में atom कितने हैं, सुक्रोज का फार्मूला क्या होता है, यहां पर लिखना होगा है, C12, H22, O11, यह फार्मूला ही होता है ना, इसका, तो इसमें हम लोग बटा, अब यहां पर यह करेंगे, कार्बन कितने हैं, 12, hydrogen 22, 11, यह कितने होगा है, 2245, यहां पर 5 होगा है, 213, 45, यहां से क्लियर होगा, एक गुलूपोर्ज में 24 थे, वालिक्यों रेक जैसे है, यह तो डिफरेंट हो जाएंगे, 6.02, 3, सुक्रोज, हैंज, तो वो क्या एगा, 45, 6.02, अब इसमें से देखे, यह एवोगेडोज नंबर की वैल्यों दोनों में सेम है, यह डिफरेंट हो, जब यह डिफरेंट के हाँ है, तो एटम्स भी क्या होगी, डिफरेंट हो, पुटे, मैंने प्रीविर साथ वोगों एजेंपल देथी, एक बोड़ मारकर बनाने में टीन चीज़ा होगी, बारा कोड़ मारकर, तो बारा कोड़ मारकर में किते हैं होगी, एक बोड़ मारकर बनाने में फांस चीज़ा है, ने मुल्टिपल के Communications," लेकिन जो, उनको बनाने के रिए में इस्तमाल होने वाइने चीजें वो भी है एक जैसे में पूछी है यहां पर वही पास तीनों में से हमेशा कम अजका नहीं आ जाता है एन वाल लिख तो आप लोग ने इसको बड़े एंशे तरीके से पर पयार करते जाने हैं फिर भी आपर नहों को क्या से नहीं तो फिर को सकते हो, थैंक्यों सो मच, लावेस,